तो बालक probability का ये part 2 वीडियो है, part 1 वीडियो में हम लोग cards related important question समझे थे, important concept हम लोग card का सिखे हुए थे, learn भी हम तुमको करा दिये थे part 1 वीडियो में, ये जो वीडियो है बालक, ये part 2 वीडियो है probability का target किया गया है, तुम्हारा term 1 examination यानि objective जो exam हो रहा है बालक, उस पर target किय गया है उसी का playlist तैयार हो रहा है बालक, तो ये जो part 2 वीडियो है बालक, इसमें हम लोग सबसे पहले ये concept अच्छे से समझेंगे, अच्छे से ये concept जो है ना, अच्छे से बालक समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस बार competency based question 50% आ रहा है, मतलब कि थोड़ा सा logical question रहेग 15 question देखेंगे, total 15 question देखेंगे, हना इसके basis पर ही वो सब questions को तुम solve कर पाऊगे, सारा important question होगा, लेकिन सबसे पहले बालक हम लोग इसे अच्छे से समझ लेते हैं, दियान से समझोगे, यहाँ पर ये जो formula है तुम 9th class में भी पढ़े थे, ये जो formula है बालक ये तुम 9th class मे भी पढ़े हुए थे, इसी formula को थोड़ा और अच्छे से मनों discuss करेंगे, देखो probability of occurrence of an event, event कोई भी होने का जो probability है, उसका ये formula है बालक, उसका ये formula, अब ये event का मतलब क्या है, आराम से समझोगे, event का मतलब क्या होता है, देखो बालक, जब तुम dice को, dice को अगर तुम roll होगे, है न, तो total 1, 2, 3, 4, 5, और 6, इसमें से कुछ भी आ सकता है, आ सकता है, इसी में से कुछ आएगा, इसमें से कुछ भी आ सकता है, suppose 5 हाया, suppose 5 हाया, 5 आया न वालक, तो तुम बोलोगे, 5 एक event हुआ, कब event हुआ, जब तुम एक experiment किया, क्या experiment किया, एक dice को रोल किया, ए मतलब 2 event होने का probability क्या है, इसका ये वालक formula है, event पहले clear हुआ कि नहीं हुआ, suppose हम लोग के पास एक सिक्का है, एक coin है, इसको हम लोग उच्छा ले, उच्छा ले तो suppose tail आया, तो tail है कि event हुआ, experiment क्या हुआ, experiment हुआ कि हम लोग सिक्का उच्छा ले, experiment मतलब सिक्का हम लोग उ पढ़ रहे हैं, probability of occurrence of an event e, किसी मालोग को e event है, अभी तो हम लोग head समझे है, या five को event बोले या two को event बोले, मालोग जो भी event आरानो, इसको e बोल देते हैं, e से हम लोग event को मालोग denote कर रहे हैं, ठीक है, dan noted by pe, मतलब कि e से event को denote कर रहे हो, और probability of that event को हम लोग pe से denote करेंगे, हाना probability of that event को हम लोग P E से denote करेंगे बालक मतलब कि वो जो event है मतलब जो 5 है वो event आने का probability कितना है उसको हम लोग P E से denote करेंगे हमेसा denote करेंगे बात क्लियर है इसका formula होगा बालक number of outcomes favorable to E बतलब E कितने बार आया जो event है वो कितने बार आ सकता है या कितने बार आया है ना divided by total number of possible outcomes for example लेहां से समझो dice को जो तुम रोल करोगे तो total possible outcomes कितना है 6 है 6 ही आ सकता है ठेक ना तो total number of possible outcomes को कहा रखना है बालक नीचे रखना है 6 को हम लोग नीचे रखेंगे मालो 5 का हम probability निकाल रहे हैं कि 5 आने का मतलब 5 इस एवेंट 5 आने का probability कितना है तो 5 देखो 1 2 3 4 5 6 total 6 हो गया total number of outcomes ठीक ना इसमें से 5 एक ही event है ना ज्यान से सुनोगे यहां पर बहुत बच्चा confused होता है और गलट option ticker के आ जाता है 5 यहां पर कितना इवेंट है number of बोला गया है number of outcomes favorable to e मतलब वो event कितने बार आ सकता है या आया है तो 5 कितने बार आ सकता है number लिखना है एक ही बार ना एक बार आ सकता है तो यहां पर हम लोग एक लिखेंगे ठीक ना एक बार अगर डाइस करोल करोगे तो 5 आने कप 5 कितने बार आएगा एक ही बार आ सकता है आ सकता है इसा तो उपर में हम लोग क्या लिखेंगे बालक वन लिखेंगे कोई दिकत बहुत सारे बच्चे 5 लिख देते हैं 5 नहीं लिखना यह number of outcomes favorable to e यानिकि 1 रखना है पी का मतलब probability of that event मतलब उस event को आने का probability कितना है यहां 5 आने का probability 1 by 6 हो गया यहां तक बात किलिर होगा अच्छे से यहीं एक important यह भी समझ लेते हैं कि कोई भी probability यह तो हम लोग probability बता रहे हैं बालक number में बता रहे हैं देखो number में probability बता रहे हैं अगर तुमको percentage में probability पूचे कितना percent chance है ठीक ना कि 5 हा जाएगा अगर dice को हम लोग रोल करेंगे तो कितना percent chance है कि 5 हाएगा बात के लिए है कितना percent chance है कि 5 हाएगा है तो जो भी तुम probability निकालते हो number में उसमें बस hundred से multiply कर दो और percentage लगा दो हो गया बस इस से ज़्यादा नहीं करना अगर तुमसे probability percentage में पूछे तो जो भी number में तुम probability निकालते हो with the help of this formula बस उसमें hundred से multiply कर दो काम खतम probability निकल गया percentage में बात क्लियर है ना यहां तक ही हो तुम अच्छे से तुम्हारा concept बालक क्लियर हुआ होगा अगर नहीं क्लियर हुआ है तो वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करके अच् जरूरी है वालक अच्छे से समझोगे easy concept है वैसे लेकिन जानना जरूरी है मालने थे हैं कि e कोई एक event है जैसे यही वाला example लिया जाना भाई 1,2,3,4,5,6 मालो 5 आने 5 को एक हम लोग event बोल रहे है डाइस को रोल किया तो 5 एक event हुआ 5 आया एक event हुआ ठीक ना मालने थे हैं मालने 5 एक event है and not e देखो e तो event है और not e का मतलब क्या है be an event which occurs only when e does not occur मतलब की e तो event है not e कहने का मतलब not e तब होगा जब e नहीं होगा मतलब जो 5 नहीं आएगा 5 नहीं आएगा तो total event कितना हो सकता है 1,2,3,4,5,5 हो सकता है 5 मालनो 5 को हम e बोल रहे हैं e तो not e क्या हो जाएगा बालक not e क्या हो जाएगा 1 हो सकता है 2 हो सकता है 3 हो सकता है 4 हो सकता है और 6 हना not e कहने का मतलब यह है not e कहने का मतलब यह है कि जो event ह मकल है अन्हें का प्रभेविलिटी कितना ऐ तो इवेंट के पास 5 देखा जाहें, और आने में देखा जाहें, तो कितना हो गया, फिर से कबोट देखा जाहें, Let e be an event and not e be an event which occurs only when e does not occur, e जब नहीं हो तब not e होगा, है न, we denote not e by, देखो not e, मतलब कि e नहीं होने का probability जो है, ठीक न, not e को हम लोग डिनोट करते है, e कॉम्पलिमेंट से, ठीक न, इसको e कॉम्पलिमेंट पढ़ा जाता है, मतलब e के उपर एक डैस, या e के उपर एक बार ल e कॉम्पलिमेंट का मतलब, called compliment of event e, ये मतलब की, e डैस या e कॉम्पलिमेंट या not e, ये तीनों बात अगर लिख दिया जा, ठीक न, इसका मतलब हम लोग समझेंगे, कि ये e का compliment अगर e का compliment का मतलब तुम अच्छे से समझ गए, कि e नहीं होने का बात, अब एक important बात, बालक नहीं समझ पाऊगे इसको हम लोग फिल कर लेंगे है बड़ा असान चीज ठीक ना है बड़ा असान चीज देखोगे ध्यान से ध्यान से बालक ध्यान चंतकुमार देखो probability of getting e plus probability of not getting e है ना देखोगे probability of getting e plus probability of not getting e is always equal to 1 यह बात हम इसा याद रखना है अभी हम इसको proof करा रहे हैं कैसे होता है अभी हम लग दो example से इसको अच्छे से proof करेंगे क्योंकि probability से sure बोल रहे हैं कि यहीं से question आने वाला है काड़ वाला तो आ सकता है, मतलब एक या दो कोस्चन यहां से होने ही वाला है, इसलिए इसको ध्यान से समझे लोगे वालाग, ध्यान से probability of E मतलब probability किसी event का होने का plus probability उसी event का ना होने का दोनों को अगर add करोगे तो हमेशा 1 ही आएगा यह एकदम clear बात है कैसे तो देखो सब्सक्राइब हम लोग सबसे पहले क्वाइन से समझते हैं ठीक ना C-Y-N क्वाइन मतलब कि एक क्वाइन को जब तुम उछालते हो तो दो बात हो सकता है एक head हो सकता है और एक tail हो सकता है यही दो बात हो सकता है total outcomes कितना हो सकता है 2 है ना number of total number of possible outcomes जब हम लोग सिखा को उछा ले तो कितना हो सकता है 2 हो सकता है हना अब हम तुमसे पूछ रहे मालो event हम लोग h को बोल रहे है event h को बालक हम लोग event बोल रहे है हना कि head आने का probability अगर हमें find करना हो तो pe अगर इसका निकालेंगे तो देखो सिखा उच्छा लेगो एक ही h है तो उपर में हम लोग क्या रखेंगे बालक हो 1 total number of outcomes 2 total number of outcomes बालक 2 यानि किसका probability हो गया 1 by 2 यह तो clear है p not e निकाला जाए p not e head नहीं आने का probability हम लोग निकाल रहे है not e e किसको बोल रहे है head को तो not e का मतलब head नहीं आने का probability अगर head नहीं आएगा तो क्या आएगा tail आएगा वो भी एक ही number है tail का भी एक ही number है head अगर नहीं आएगा तो tail आएगा एक number है ठेक ना तो e is equal to 1 by 2 p not e भी क्या हो जाएगा बालक 1 by 2 क्योंकि total outcomes 2 है और नहीं आने का मतलब अगर head नहीं आते है तो एक ही number आ रहा है ना एक ही number आ रहा है 1 by 2 p kitna आ गया इस case में बालक 1 by 2 और p not e कितना आ गया 1 by 2 यही बात आया ना अब दोनों को हम लोग add करके देखते है p e plus p not e यह दोनों को add करो दोनों को add करो को 1 by 2 1 by 2 1 by 2 plus 1 by 2 कितना होते बालक 1 by 2 plus 1 by 2 1 ही होता है बात clear है ना एक और example देखो एक और example से और तुम्हारा बालक clear हो जाएगा एक और example बढ़िया से देखोगे dine scroll किये थे भी हम लोग dine scroll करोगे ठीक ना 1,2,3,4 4,5 और 6 let 5 को हम लोग फिर से event बोल रहा है तो p e कितना होगा probability of getting 5 यानि probability of getting 5 event is मतलब 5 आने का probability कितना है इतना हो जाएगा 1 by 6 हो जाएगा क्योंकि 5 तो एक ही है है ना एक और by 6 क्यों क्योंकि total number of 5 to come कितना है 6 है p naughty आने का probability यहाँ ध्यान से समझोगे यह तुम्हारा concept बहुत किलर करेगा p naughty अगर 5 नहीं आता है 5 नहीं आता है अगर 5 को ना इंक्लूड किया जातो हना 1,2,3,4,6 5 आ सकता है ठीक ना तो p naught is equal to हो जाएगा बालग 5 by 6 क्योंकि 6 तो रहेगा total number of outcomes इस case में 6 ही रहेगा हना तो 5 आने का probability 1 by 6 5 नहीं आने का probability 5 by 6 हो गया इस case के लिए दोनों को add करके देखा जाए p e plus p naught e को add करके देखा जाए 1 by 6 plus 5 by 6 कितना हो जाएगा 6 LC हम लोगे 5 plus 1 6 cancel हो गया 1 1 आया मतलब हमेशा हरे case के लिए कोई probability होने का और probability नहीं होने का जो value आ रहा है दोनों को जब तुम add करोगे बालक तो हमेशा वो तुम्हे 1 ही देगा क्या देगा बालक? 1 देगा ये बात अच्छे से clear हुआ की नहीं हुआ? अरे बोलो का भाई बात clear हुआ की नहीं हुआ? हो गया? बात clear होना भी चाहिए ध्यान से दखोगे अगर सपोच हम लोगों से अगर कोई पूछ ले बालो की probability हम लोगों को दिया हो कोई event होने का और हमसे पूछ दे probability नहीं होने का बताओ वो event नहीं होने का probability बताओ अगर हमसे कोई ये पूछ दे तो हम लोग यहां से एक फर्मुला बना सकते हैं क्या बालक? P E is equal to 1 minus यह इधर प्लस में उससाइड गया तो माइनस में P not E P not E ऐसे बना सकते हैं क्या probability of that event probability of that event is equal to 1 minus P not E बोलो यह बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं बना सकते हैं तो इस formula के help से हम लोग किसी भी scene का probability बता सकते हैं होने का भी नहीं भी होने का बसरते एक मालूम हो जाए कभी होने का अगर मालूम चल जाए ठीक ना इसको इधर भेस दोगे तो 1 minus P हो जाएगा वह भी निकल जाएगा probability होने कभी निकल जाएगा यह formula बड़ा important है यहां से questions बनाया जाएगा अब जो हम आगे बात बताने जा रहे हैं बालक वह भी important है ध्यान से समझोगे यहां से भी questions इस बार देखो इतना explain इसलिए करना पड़ रहा है वालक ज्यान से सुनोगे क्योंकि यह concept अगर तुम्हारे माइंड में अच्छे से ना होना तो questions छूट सकता है तुम्हारे माइंड में अच्छे से क्लियर ना हो तो लियान से समझोगे probability तुम किसी भी सीन का निकालोगे कोई भी सीन हो कोई भी question अगर probability निकालोगे ठीक ना तो भैरी हमेशा बालक जीरो से करेगा मतलब जीरो तक हो सकता है निकेटिब नहीं हो सकता है और उसका जो probability है उसका maximum value बालक वन तक ही जा सकता है वन से जादा बालक probability नहीं जा सकता है किसी भी case का निकालोगे जैसे 1 2 3 4 5 और 6 5 जो था सुचो कि यहाँ पर किसी भी चीज का probability होने का वन से जादा भी हो सकते है क्या हम बोले कि वन से लेकर तक आने का probability बताओ वन से 6 को भी तो एक बार dice को कर हम लोग रॉल करेंगे तो 1 से लेकर 6 के बीच में आने का probability 1 2 3 4 6 ज्यादा से ज्यादा कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा 7 आने का probability बताओ एक dice को रोल किये तो 7 आने का probability 7 event है ही नहीं 7 event है किसमें इसमें outcomes में 7 आ सकता है कि 7 तो जीरो भाई 6 कितना आ गया जीरो आ गया मतलब कि probability का जो बहलू आएगा ना ध्यान से सुन लो probability का जो बहलू आएगा वो minimum 0 हो सकता है और maximum 1 हो सकता है इनी दोनों के बीच में या तो आएगा या तो 1 आएगा या तो 0 आएगा अब तुम probability का बहलू कभी निगेटिव न पी जो है यह नहीं हो सकता है कोदिकत probability किसी भी event का वन से बढ़ा और 0 से छोटा नहीं हो सकता है 0 और 1 भी हो सकता है लेकिन 0 से 1 के बीच में रहेगा 0 भी हो सकता है 1 भी हो सकता अब 0 बालक तब होगा जब वो इमपॉसिबल हो क्या हो बालक इंपॉसीवल जैसे, डाइस को भी हम लोग रोल किये, तो 7 आने का प्रबशाबिटी, इंपॉसीवल है, 7 कैसे आयागा, जब उसमें 7 है यह नहीं, ठीकना, और 1 तब आयागा बालक, जब एक तम 6 और 7 और 7 और 7 और 11, 7 और 7 और 7 और 7 और 8 और 7 और 7 और 10 का और 10 और 10 और 10 और और 1 probability आएगा और impossible बात हो वालक तो 0 probability आएगा तो बात ये भी द्यान रखना है कि 0 से 1 के बीच में ही किसी भी probability का भेलू आ सकता है इसके बाहर वालक नहीं आ सकता है तो बालक हम लोग concepts को अच्छे से clear कर लिये जितना भी था अगर तुम अच्छे से बालक जितना भी हम पढ़ाया ना भी बोड पर ये सब concepts था अगर इतना तुम अच्छे से समझ गये हो तो अब तुमसे probability में कोई भी questions नहीं चुटने जा रहा है अब हम लोग 15 questions देखेंगे और तुम सारे questions का answer जो है वो खुश से attempt मारा होगे खुश से try करने का कोशिस करोगे तब हम solution बताएंगे तो चलो हम लोग बालक questions को देखते है तो बालक question number one तुम्हें board पर दीख रहा होगा हमको mobile में दीख रहा है बालक if an event cannot occur अगर कोई event नहीं हो सकता है then its probability is तब उसका probability probability क्या होगा यह तुम्हें बताना है बड़ा simple है अगर कोई event हो ही नहीं सकता है अभी तो discuss किये थे probability कितना होगा जीरो होगा यानि कि इसका जो इसका जो बालक answer होगा question number one का वो होगा option number D यानि कि 0 क्यों होगा समझ में आ रहा है 0 से 1 के बीच में बहरी होगा 0 तब होगा ज चलो जैसे question इसे dice को roll किया गया और तुमसे push दिया जाए इसे dice को roll किया गया और तुमसे push दिया जाए बालक की बता कि कोई एक integer आने का probability कितना है थाना तो 1 से लेकर 6 तक इसमें से चार। तुमको ओप्सन दिख रहा है कोश्च नमब दिख रहा है इस चार और में से कौन सा प्र नहीं हो सकता और सी देखो बांप संबर्स लिए ठ्रीपरसेंट यह प्रोबैबिलिटी हो सकता है क्या विल्कुल हो सकता है 现क है 3% हो सकता है 4% हो सकता है 2000 अई है 0.1 यह 7 यह नहीं हो सकता है किया यहां सेक्पोर्टेंट बातं हम तुम्हğimें शीखा रहे हैं ध्यान से लेखोगा कभी profitability में वण को कर सकता है वण को नहीं cross करने के लिए बालक वण को बहलों नहीं cross करने के लिए लिए कर लेक्र रेक्żeक्र करने के करने की लिए ये ट्रस्स परנס ना आगया वन ही मैक्सिमम है नुम्रेटर हमेशा छोटा होना चाहिए इसके अलावा अगर कोई तुम दिखे तो इसे तुम टिक कर दोगे यानि कि 17 by 16 कभी भी प्रोबैबिलिटी का भैलो नहीं आ सकता है क्यों नहीं आ सकता है क्योंकि यहां नुम्रेटर जो है वो बड़ा है क क्योंकि इस टाइब के कोईशन को तुम जल्दी जल्दी लॉजिकली समझ सको को को तुम खुड ट्राइ करो वाला को थाट में है के न इवेंट इस वह रिए उनलाइकली तू है एक इवेंट जो है न वो बड़ा कम चांसे की होगा तुना वेरी उनलाइकली तू है इस प् पूछे बालक की वेरी अन्लाइकली टू है वतलब बहुत कम चांस है उस चीज को होने का तो उसका प्रवेबिलिटी क्या है तो जो सबसे छोटा वेलू होगा उसी को तुम टिक करोगे सबसे चोटा वेलू यहां ऑप्शन नम्बर यह 00001 यह तुम्हारा एंसर हो जाएगा क क्या नम्र 3 जो दिक्कत है बात के लिए रहना चलो कौौस्चन नमर 4 भी बहुत इंपोर्टेंट है इस में के लिए ही कॉंपटेंसी बस यह इदना हम पढ़ाय अभी तुमको थी चुर्य समझाया गया इस टाइब कर को उसे किलिए समझाहान बहुत के बालक नशाति इंस हना काफी इंपोर्टेंट है, if the probability of an event is P, अगर किसी event होने का probability अगर P है, तो probability of its complementary event, complementary मतलब कि P तो इसका event होने का probability है, complementary मतलब नहीं होने का probability, वो event नहीं होने का probability, देखो, अगर P किसी event होने का probability है, तो नहीं होने का probability बालक 1-P हो जाएगा, क्योंकि हम लोग पढ़े थे P e plus P not e P not e is equal to 1 तो यह तो बालग क्या है probability होने का ठीक ना probability होने का तो probability नहीं होने का क्या होगा यह इधर चल जाएगा इधर plus में तो इधर जाएगा तो minus में यानि कि P not e is equal to 1 minus P हो जाएगा और यहाँ P कितना है यहाँ P तुमको बोला गया है P मतलब probability of that event is P P से denote किया जा रहा है यहाँ पर एंसर हो जाएगा बालक 1 minus P question number 4 का answer 1 minus P tick कर लोगे हना option number C question number 4 का answer होगा option number C हो जाएगा चलो 5 देखते हैं बालक 5 में कि which of the following can be the probability of an event इसमें से कौन सा जो है वो किसी event का probability हो सकता है इसमें से कौन सा हना तो ध्यान से देखो option number A को देखो निगेटीव है निगेटीव तो ही नहीं सकता है 07 के बीच में वैरी करेगा probability तो निगेटीव नहीं हो सकता हम लोग पढ़े थे यहां देखो बालक यहां तुमको नहीं दीख रहा होगा एक सेड़ थोड़ा देशी दस्टर का हम लोग बालक यूज कर लिया जाए तब तक तुम कोश्चन को बालक ट्राइ करते रहा हो ऑप्सन नमबर यह तो नहीं हो सकता है न ऑप्सन नमबर बी में है 1.004 यह हो सकता है क्या तो पॉइंट को हटा लो नीचे में 30 अब देखो यहां पर निम्रेटर जो है वो डिनोमिनेटर से बढ़ा गया निम्रेटर से है और लास्ट था यूला प्सनन नबर इस फैन इसे तक लिए वी तुमसे पूछा गया है कि इन में से कौण सा जो है वो किसी event का probability नहीं हो सकता है टाइम वेस्ट नहीं करोगे option number B negative है minus 0.5 कभी भी negative हो सकता है क्या probability कभी नहीं हो सकता है तो इसको tick कर दोगे यह probability नहीं हो सकता है यानि कि हम लोग six question अभी तक complete कर लिए seven question में देखते हैं बालक बोल रहा है probability of an event cannot be किसी भी event का seven number question देखो द्यान से किसी भी event का probability इन में से कौन सा नहीं हो सकता है option number C tick कर दो negative कभी negative हो सकता है क्या ठीक ना कभी negative नहीं हो सकता है बालक कोई दिक्कत I hope यह seven question तुम्हें अच्छे से बालक clear हुआ होगा चलो हम लोग आप देखते हैं बालक question number कौन सा एट question number eight question number eight थोड़ा सा थोड़ा सा बालक logical है लेकिन तुम बना सकते हो देखो भूला गया है a single letter a single letter is selected at random a single letter को हम लोग select कर रहे है randomly randomly मतलब कि एक single letter बीना सूचे समझे randomly मतलब बीना सूचे समझे लोग निकाल दे रहे हैंוש ça sexuality कर रहे थिंगणे एक इंस सालेक कर रहे हैं सेंगल स्यचने लेटे रहे हैं लोग यह जाएगा 1 यह हो जाएगा इस का क्या प्रॉबेबिलिटी है तो अच्थ प्रोबीबिली इसमें देख लोग कितना है एक है दो है तीन है ठेग चार है टूटल यहाँ पर बालक चार वावेल है चार बॉक्षच हो सकता है यह अ चार हो सकता है दो टोटल नमबर पॉसिबल आउटकम्स वन टो थी फॉर फॉर फाइट नाइन टेन एलेवन तो तुम देखोगे वालक यहां पर कि फॉर बाई इलेवन कहां पर है यानि कि ऑप्सन नमबर भी जो है वो राइट एंसर हो जागा फॉर बाई एलेवन बात समझ में आया कि नहीं बार है उसको उपर रखना है और टोटल नमबर फॉर इंस को बालक नीचे रख देना है चलो एट नमबर भी होगे बालक अब देखते हैं एट नमबर के बाद नाइं नमबर देखोगे इन सिंगल ट्रो ऑफ डाई एक डाई को एक बार तो किया जा रहा है द घिख ना टोटल नीन हमने का प्रेकैनि तो देख लो इसमेंग नमबर कितना है एक है दो है और तीन है तो यहां की यहां लिख दोगो उपर भी टोट्ल इंट थी हो सकता है ना तो three और टोटल आउटकम कितना हो सकता है six जांट तो three by six यहाँ तो it कि यहां पर option number B, option number A, question number 9, option number A, 1 by 2, इसका right answer है, माल लो यहीं पर percentage में पुछा होता, तो तुम क्या करते है, जो भी तुमरा probability आया, उसको क्या कर देते वालक, 100 से multiply कर देते, ठीक ना, 100 से multiply करोगे, तो 50%, 50% chance है वालक, कि dice को जब हम लोग थो कर रहे हैं, तो कोई even number आजा, उसी तरीके से कोई odd number का पूछा होता तो, 1, 3, और 5, तीन केस बन रहा odd number का, तो 3 by 6 हो जाता, अगें 1 by 2 answer हो जाता, कोई दिक कर, चलो 10 number, 10 number देखो के बालक, एक second, a dice is thrown once, एक dice को फिर से एक बार फिका गया, the probability of getting a prime number, प्राइम नंबर आने का probability क्या है, देखो, प्राइम नंबर से related एक और, इसके बाद ही वाला हम question तुमको कराएंगे, प्राइम नंबर से related बड़ा important question है, कराएंगे आज, वो बहुत chance बनता है, हमेशा आ सकता है, देहन से देखो, dice is thrown once, एक dice को एक पर फेका गया, probability क्या है, probability क्या है वाला कि वो एक प्राइम नंबर होगा, तो देख लिया जाए, 1, 2, 3, 4, 5, 6 में, ठीक ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6 में, कितना यहां प्राइम नंबर क्या बोला गया था, हाँ, प्राइम नंबर, है, हाना एक 5 यहां पर प्राइम नंबर है, कोई दिक्कत है वाला, नहीं है, तो एक dice को एक बार फेका गया, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, टोटल आउटकम 6, यानि कि 6 नीचे लिख देंगे, और प्राइम नंबर कितना, 1, 2, और 3, यानि कि 3, 3 एसा है प्राइम नंबर, इसका भी probability कितना होगे बालक, 1 by 2, यानि कि option नंबर C जो है यहां पर, वो तुम्हारा right answer हो जाएगा, बात clear है, चलो, इसके बाद 10 नंबर कोशन के बाद, हम लोग देखते हैं बालक, 11 नंबर कोशन, 11 नंबर कोशन देखते हैं देखो, यह भी बहुत important है, 11 नंबर को अच्छे से समझोगे, 10 नंबर तक हम लोग कोशन को अच्छे से कर लिए बालक, आई होब सारा कोशन तुम्हें अच्छे से clear हो रहा होगा, हना, अगर clear कोशन नहीं होता है, सारा important question है बालक, comment करोगे, अगले वीडियो पार्ट में इसको बताने का कोशिस किया जाएगा, probability of getting a bad egg, एक bad egg आने का probability क्या है, in a lot of 400 is 0.035, देखो, total 401 है, total कितना एग है बालक, 400, 400 total है, इसमें से तुमको PE दे दिया है, PE दे दिया, E क्या है, bad egg, is equal to तुमको दे दिया गया, 0.00, 0.035 दे दिया गया, बात क्लियर है यहां तक, तुमसे पूछा गया, number of bad egg in the lot is, मतलब कि इस lot में, मतलब जितना भी एक का collection था, उसमें कितना bad egg था, यह तुमसे पूछा गया है, तो देखो, probability of getting that event क्या होगा, total number of bad egg, total number of bad egg, divided by total egg, total egg कितना है 400, is equal to ओगा probability, देखो, bad egg का probability ऐसे निकालेंगे न, कि उसमें जितना भी bad egg होगा, उसको जब हम total egg से divide करेंगे, तो हमरा probability आ जाएगा, एग जो bad है, वो आने का probability आ जाएगा, यानि कि इसका answer हो जाएगा, 0.035, ठीक है, answer नहीं बालक, उसका value 0.035 आ जाएगा, अब देखोगे, यहाँ पर यहाँ पर देखोई, इसको जब remove करेंगे बालक, तो यहाँ पर 30,000 आ जाएगा, अब इस 400 को अगर उदर ले करके, चल चल जाएगा तो यह हो गया बालक, टोटल नमबर ओफ, बैड एग, इस इक्वल टू, 0, यह सब तो हट गया बालक, 35 हो गया, क्योंकि पॉइंट हट गया, और नीचे में, 1000 इन्टो 400, दो जिरो से दो जिरो बालक, यह दोखो 5 से 2 बार में, और यह 5 से बालक 7 बार में, यहीं कि 7 टूजा 14, 7 टूजा बालक, 14 हो गया, बात किलिए रहा न, क्योशन नमबर कितना था बालक, 11 था, तो इसका जो एंसर होगा, आप्सन नमबर कितना, B एंसर होगा, आप्सन नमबर B में 14 है, तो 14 तुम टिक कर दोगे, इसमें क्या था, कि probability तुमको दे दिया था, नमबर बैड़ेक बता न था, तो probability यह कब आया होगा, जब हम लोग total number of बैड़ेक को, total number of x से डिवाइड किये होंगे, तो यह आया होगा, इसलिए इसको equate कर दिये, equation बना दिये, 11 के बाद देखा जा बालग, question number 12 देखा जा, question number 12, question number 12, 12 भाँ, 12 देखो बालग, ध्यान से देखोगे, the probability of getting a number, बहुत important question, यही बताने वाले थे, prime number से related, यह question बहुत important है बालग, बोल रहा, the probability of getting a number between 1 and 100, 1 से 100 के बीच में, between बोला गया है बालग, क्या बोला गया है, between, ध्यान रखोगे, बोला गया है between 1 and 100, 1 और 100 के बीच का, ऐसा number का probability तुम्हें बताना है, जो 1 और itself से divide हो, ठीक ना, which is divisible by 1 and itself, 1 से और वो खुद से divide हो जाए, 1 से और खुद से divide होने वाले number को ही, तो हम लोग prime number बोलते हैं बालग, 1 से और खुद से divide होने को ही, हम लोग क्या बोलते हैं, prime number बोलते हैं, तो देखो बालग, 1 से 100 के बीच में, अगर तुमसे कोई पूछेगा, ठीक ना, तो total prime number जो है, वो 25 है, कि 1 से 100 के बीच में, टोटल prime number आने का probability क्या है, तो total prime number 1 से 100 के बीच में कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा, बात clear है, ये बात clear है, लेकिन कोईशन में थोड़ा सा suspense बनाया गया है, यहाँ पर बोला गया probability of getting a number between 1 and 100, 1 और 100 के बीच में, total number कितना है, बीच का बात बोल रहा है, बीच का बात बोल रहा है, तो total 98 number होगा, 98 number 1 और 100 के बीच में, total 98 number, बात clear है, और total 1 और 100 के बीच में, प्राइम नुबर कितना है, 25, तो बोला है कि वो number, खुद से divide हो, या 1 से divide हो, तो prime number है, यानि कि इसका जो एंसर होगा, वो होगा, 25 by 98, क्योंकि total prime number, total ऐसा number, जो खुद से हो, और 1 से divide हो, और 1 से 100 के बीच में, total number 98 है, तो यह इसका बालग probability हो गया, यानि option number C is the right answer, बढ़ियां से याद रखो, कि 1 से 100 के बीच में, 25 क्या है, प्राइम नंबर, अच्छे से बालग इस चीज को याद रखोगे नहीं, तो प्रोब्लम होगा तुमको, question number 13 देखो, question number 13 भी बहुत बढ़ियां है, 13 number question को देखोगे, सारा इस वीडियो में बालग, बढ़ियां questions को select किया गया है, 15 question में total, इतना अगर अच्छे से कर लोगे, काड वाल अच्छे से सीख लोगे, तो question नहीं छूटेगा वालग, लेकिन फिर भी हम part 3 बनाएंगे, question नहीं छोड़ने का, part 3 बनाएंगे, लेकिन part 3 थोड़े दिन के बाद आएगा, अभी हम लोग साइन्स के फिर वीडियो अप्लोड हम करेंगे, तो उसको तुम लोग सीखोगे, इतना अगर कर लोगे, तो probability पर कमांड तुमर अच्छा हो जागा, और थोड़ा simple paper वगरा बना लोगे, तो अच्छा रहेगा, इतना के बाद तुम simple paper को अच्छे से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सारा important हम discuss कर देंगे इस वीडियो में, 13, 14 और 15 उसके बाद सारा complete हो जाएगा, लेकिन एक वीडियो लाश्ट लाश्ट तक हम एक और बना देंगे, case waste study वाला, तो अनवेस्ट कोई आट वाश्ट साइमल्टिनेसली, दो कोई को, अनवाश्ट का मतलब होता है, मतलब मालूम नहीं कि हेड आएगा कि टेल आएगा, कुछ उसमें बैमानी नहीं है, कि वो हेड भी आ सकता है तो दो सिक्का को उच्छा जा रहा है, ठेना, दो सिक्का को बालक दो कोई को, साइमल्टिनेसली यानि सांस सात उस्छाला जा रहा है, देन दो प्रोबैलिटी ओफ गेटिग नो धी, बोला गया है, प्रोबैलिेटी ओफ गेटिंग नो हेड, हेड नहीं आने का प्रोबैलिटी जो हैना, वो दिया गया है A by B, A by B तुमको दिया गया है, बड़ा important question है, A by B दे दिया गया है, वो A by B है, then बोला गया है A plus B का whole square जटे क्या होगा, then A plus B का whole square क्या होगा? यह तुमसे बालक पूछा गया है, क्या होगा? थोड़ा सा question को अगर try करोगे तब अगर solution देखो के बालक काफी beneficial होगा, यह question आ सकता है, यह question आ सकता है, यह question आ सकता है और बहुत बच्चे इसे छोड़ देंगे, आएगा तो, लेकिन है बड़ा असान, देखो के कैसे असान है, सबसे पहले देखो, दो सिक्का को अगर साथ साथ उच्छाला जाए तो, चार total outcomes हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, पहले वाले में, और दूसरे वाले में, और और बी कोई किस हो सकता है, क्या और भी कोई आउटकम सो सकता है क्या पॉसिबिलिटी जाया और को अगर दो तो यह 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 आने का probability no head कोई head ना तो यहां भी हेडा रहा है यहां भी है यहां कोई जो इसका अगर प्रोबिशी निकाला जातो इबेंट तो एक ही है एक ही इविट जहां पर कोई हो गया तुमसे प्लस भी का होली स्कॉर पूछ रहा है तो 1 प्लस 4 का होली स्कॉर यानि कि 25 हो जाएगा 1 प्लस 4 5 5 का स्कॉर यानि कि 25 यानि कि option number D is the right answer इसका option number D right answer काफी important question है बालक ध्यान से इसको नहीं समझ में होगा तो जरूर comment करोगे question नबर 14 14 देखो फोटीन में कि card mark with number 2468 250 यानि कि कुछ काट बनाया गया जैसे मालों यह काड्द है या तू लिखा गया एक काड़ इस पर लिखा गया एक कर इस को mix कर दिया गया फ्रोली पूरा मतलब जितना भी कार्ड यह है इसको mix कर दिया गया और एक कार्ड फिर उसमें से निकाला गया वाट इस दो प्रबाबिलिटी ड़कार्ड इज मार्क्ट वित अ प्राइम नंबर ठीक ना तुमको प्रबाबिलिटी बताना है कि वह जो कार्ड है वह होगा किसी ना किसी प्राइम नंबर से एक बात बता वाट का क्युंव kills दोसे लेकर पस तक का वहीं बनाया घैए कार्ड पर तो टोटल आइटकम्स कितना हो सकता है कितना है 25 पैसे कैसे पम्चास में आधा तो आधा इवयर इश्वन का डिस्कोशन तो टोटल 25 और पुछा गया है कि प्राइम नंबर आने का प्रबाबिलिटी कितना है तो यह पूरे इवन नंबर में एक ही तो प्राइम नंबर है बालक वह कौन सा तू क्योंकि टू वन से और इट से बस दो से डिवीजबल है है ना तो यहां पर क्या लिखेंगे मालक उपर में हम और यहां से तुम अप्शन नंबर कौन सा टिक करोगे एक सेकंड बालक अप्शन नंबर कुछ कौन सा टिक कर लोगे टू बाइट ट्वंटी फाइफ स्वरी तू ऑप्शन गलत यहां पर थुड़ा सा गलती हो गया है टू बाइट वालक देखो इस पूरे आउटकम्स में एक ही इवेंट है जो प्राइम नंबर है एक ही इवेंट है जो प्राइम नंबर है एक ही इवेंट कौन सा इवेंट टू ही एक ऐसा इवेंट है जो एक प्राइम नंबर है यानि कि यहां पर हम लोग 1 by 25 लिखेंगे 1 by 25 होगा कहा मिश्टेक हो रहा था समझ में आ रहा है न मतलब कि अगर इसमें कोई 1 और प्राइम नंबर होता तो में लोग 2 by 25 करते हैं इबंट जो एक ही हैस। एक ही अधिम होगा है ना तो 2 by इसमें कोई 1 by 25 कर लेंगे किकि 2 एक ही यहां पर प्राइम नंबर हैं। है lifesामिच्फेस सबदेगी, माहिआ फोर्टीन के बाद वाला कोशन नुमर्-फिप्टीन वह बड़िया है जना काईफियक भी सिक्स फेसे मतलब को उसस भी है इससोत कढ़िए उसससा साथा है ऐस को फूसर्दय वाला को पर थे जिल को दिखनी दिख रहा होगा है इसमें numbering कुछ ऐसे है 1 है फिर 2 है फिर 2 है बालक फिर 3 है फिर 4 है और फिर 6 है देखो यहां पर 5 नहीं है मतलब कि बनाने वाले से गलती हो गया है को जो बच्चे के पास डाइस है उसमें 2 को दो बार लिख दिया है 5 नहीं लिखा है ऐसा है ठीक ना तो बोल रहा है कि 5 आने क जीरो हो जा गई है था लास्ट कोशन कोशन नमबर 15 हाना कोशन नमबर जो 14 बता है जहां पर ऐसे था टू से ले 4 6 ऐसे करते करते 50 तक था काड़ वाला बालक इसको बालक अच्छे से ध्यान रखो गए यह error सबसे हो जाता है ठीक ना देखो number हम लोग को देखना है हम लोग लोग 1 लिखेंगे और 25 लिखेंगे इसे बालक अच्छे से ध्यान रखना है यहां पर error सबके साथ आता है हम भी जब पढ़ रहे तो बहुँ ज़्यादा आ रहा था गलती हो जा रहा था ठीक ना और यहीं पर तुमसे सी बेसी गलती करा रहा होगा तो बालक आई होप यह 15 कोश्चन तुम्हें अच्छे से क्लियर हुआ होगा इसका जो कॉंपटेंसी बेस जो कॉंसेप्ट है वह भी तुम अच्छे से समझे होगे है तो हमको ऐसा अब उमीद है कि कार्ड वाला सारा पढ़ने के बाद यह पढ़ने के बाद तुमसे कोश्चन नहीं छूटेगा प सब्सक्राइब कभी दे सकता है उसमें हम लोग केस स्टडी भी देख लेंगे लेकिन वह लास्ट में वीडियो लाएंगे इसके बात जो अगला वीडियो अप्लोड होने वाला है वह कॉलर्फुल वर्ल्ड से हुमन आई जो है वह तो नहीं आ रहा है कॉलर्फुल वर्ड स से जितना इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव है वालक और उसका कॉंसेप्ट भी वह सारा अगले वीडियो पार्ट में हम ला देंगे थोड़ा वीडियो लंबा होगा लेकिन सारा इंपोर्टेंट कोशन उसका भी हम अप्लोड कर देंगे जो तुम्हारे लिए इंपोर्ट इसका फोटी कोशन कर लेते हो वालक तो एक तौरीके से तुम 200 कोशन कर लोगे क्यों कि क्या-क्या बन सकता है उत्थर किया और कि अस वान के सिह क्ले मृण भी कुलोड हो गया है आनल जिशोद है उस चैनल पर आक ऊपुल कॉंसेप्ट ऑप्लोड जितना तुम है इस वार कर दो कर दो कर दो